हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जिसमें बात करेंगे coast Guard एक 2023 बैच के लिए प्रैक्टिस सेट। और प्रैक्टिस सेट कौन सा डिस्कस करने वाला है, साइंस और जीके का, दोनों का प्रैक्टिस सेट डिस्कस करेंगे। ये नहीं कि ग्यारहवां प्रैक्टिस सेट, क्लास नंबर ग्यारह होने वाला। प्रैक्टिस सेट लगभग आपका बात करें तो साइंस का इकतीस नंबर प्रैक्टिस सेट और जीके का आपका बाईस हाँ कि तेईस नंबर प्रैक्टिस सेट डिस्कस करने वाले हैं। अब रोज़ यहाँ पे तांडव मतलब तांडव होगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं और कुछ भी नहीं। एग्जाम डेट हमारे द्वारा आउट कर दिया गया है और बाकी आपको जल्द ही वेबसाइट पर भी मिल जाएगा, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना है। एग्जाम डेट आउट कर देगा, वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देख लीजिए। लगभग उसको चार हज़ार नौ सौ बच्चों ने देखा है, लगभग मतलब कि पाँच हज़ार बच्चों ने उस वीडियो को देख लिया है, तो ज़रूर आप भी देख लिए होंगे, नहीं देखा है तो ज़रूर जाकर देख लीजिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सपना है coast Guard वहीं जाना, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए। अब भटकने का समय नहीं है, अब लग जाना है क्योंकि अब समय बचा नहीं है आपके एग्जाम के लिए। ओके, तो फटाफट ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कर दीजिए जितना हो सके, ताकि औरों को भी हेल्प हो सके। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करेंगे, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, सो वहाँ पे ज़रूर ऐड हो जाइएगा। सेक्शन टू का जो साइंस और सॉरी फिजिक्स और मैथ्स का प्रैक्टिस सेट है वो भी पर डे में दो मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड करा दे रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पर ही। सो वहाँ पर ज़रूर ऐड हो जाएगा। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई हो, कॉमेंट सेक्शन में आस्क कर लीजिएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर भी अब आप लोग के लिए अप्लाई कर दिया है, seven five six three three zero one four six. चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने आपको बता ही दिया। और यहाँ पे अभी डिस्कस करेंगे किस चीज़ का, जीके का प्रैक्टिस सेट डिस्कस करने वाले हैं। और जीके का प्रैक्टिस सेट नंबर ये होने वाला है आपका तेईस नंबर। डेली आपको सात बजे से आ जाना है, बिल्कुल भी मिस नहीं करना है क्लास को। और अब तो मैराथन भी लगाएंगे, तेईस नंबर क्लास होने वाला है, तेईसवां प्रैक्टिस सेट सामान्य ज्ञान का, इससे बाहर कुछ भी नहीं होगा। और जो एक्स्ट्रा टाइम बताया वो ज़रूर नोट करते हैं। जो भी बच्चे चल रहे हैं उनको अब एग्जाम में दिक्कत आने वाला नहीं है, क्योंकि सारे क्वेश्चन आपको यहीं से एग्जाम में देखने को मिलेंगे। लाइव सेवन पी एम पे आ जाना है, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। तो चलेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से, और जो भी क्वेश्चन कराते हैं हम आपको पता है उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हो आपको चिपका दिया जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है आपको बताना है। आप फलों का अध्ययन कहलाता है, आपका फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है। और ये चलिए आपका ऑप्शन में दे रखा है सेरीकल्चर, बी में दे रखा है एपीकल्चर, सी में दे रखा है पोमोलॉजी और डी में दे रखा है माइकोलॉजी। तो फलों का अध्ययन क्या कहलाता है आपको बताना है। देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है कि फलों का अध्ययन जो होता है वह क्या कहलाता है। तो ऑप्शन देखते हैं सबसे पहले कौन देता है सही जवाब, फलों का अध्ययन आखिर कहलाता क्या है। और सबसे पहले राइट आंसर किसका आता है देखते हैं। ओके, तो चलिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पोमोलॉजी। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है, पोमोलॉजी कहलाता है। अब बात करेंगे सेरीकल्चर। सेरीकल्चर किस चीज़ का अध्ययन कहलाता है, तो यहाँ पे सेरीकल्चर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका रेशम कीट जो होता है ना, रेशम कीट, रेशम कीट पालन जो होता है उसका अध्ययन जो होता है वो सेरीकल्चर कहलाता है। तो आप ज़रूर नोट कर लीजिए अध्ययन। ओके, ये रेशम कीट पालन का अध्ययन सेरीकल्चर में, पोमोलॉजी फलों का अध्ययन होता है। उसके बाद अगर एपीकल्चर की बात कर ले तो यहाँ पे एपीकल्चर मधुमक्खी पालन का अध्ययन होता है, मधुमक्खी मधुमक्खी पालन जो होता है, मधुमक्खी पालन, ओके, मधुमक्खी पालन का अध्ययन, ओके, ये होता है। पोमोलॉजी फलों का। और माइकोलॉजी की बात करें, अगर माइकोलॉजी होता है तो माइकोलॉजी अगर बात करें तो माइकोलॉजी होता है आपका कवकों का अध्ययन। जो भी एक्स्ट्रा बताते चल रहे हैं नोट करते चलिएगा, कोई भी ये नहीं बोलेगा कि आपने बताया नहीं था, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने बनने हैं तो जो बनने बनने हैं उसको हम लिखते चलेंगे। माइकोलॉजी कवकों का अध्ययन हो जाएगा। इसी से एक होता है फाइकोलॉजी, उसमें कंफ्यूज ना होइएगा, एक होता है फाइकोलॉजी और एक होता है माइकोलॉजी, तो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है फ और म का, तो ये आपको ध्यान देना। तो फाइकोलॉजी अगर आए तो आपका होगा शैवाल का अध्ययन, किस चीज़ का? शैवालों का अध्ययन जो होता है वो फाइकोलॉजी होता है, और माइकोलॉजी होता है किस चीज़ का? माइकोलॉजी कवक का, और शैवाल होगा फाइकोलॉजी। अगर आ जाए एंथोलॉजी, तो एंथोलॉजी आएगा तो वो क्या करिएगा, एंथोलॉजी तो वो किस चीज़ का अध्ययन होगा? तो एंथोलॉजी जो होता है आपका होता है पुष्पों का अध्ययन, फूल जिसे बोलते हैं ना, पुष्पों का अध्ययन, ओके, एंथोलॉजी पुष्पों का, पोमोलॉजी फलों का। अगर बात कर ले आपका ऑर्निथोलॉजी, एक आता है ऑर्निथोलॉजी, यहाँ पे हम लिख देते हैं ऑर्निथो, इसको आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, सेम वही ऑर्निथो को ऑर्निथो ही लिखेंगे, ओके। और पंछियों का अध्ययन जो होता है ऑर्निथोलॉजी का आता है, पक्षियों का अध्ययन। तो जो भी एक्स्ट्रा में लिख रहे हैं नोट करते चलिए भाई साहब, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट कराने चलते हैं। हाँ, एक आता है इक्वेथियोलॉजी, इक्वेथियोलॉजी होता है एक, तो उसको भी आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है तभी लिखवा रहे हैं, नहीं तो लिखवाने का कोई थोड़ी है टाइम वेस्ट आपका करे परीक्षा के समय पर। इक्वेथियोलॉजी जो होता है वो आपका होता है मछलियों का अध्ययन, मछलियों का अध्ययन, ओके, मछलियों का अध्ययन, तो ये नोट करिए। उसके बाद ये और भी दो, दो तीन इंपॉर्टेंट है, मैं आपको लिखवा दूं जो भी है। एंटोमोलॉजी होता है एक, इसको हिंदी में लिखिए चाहे इंग्लिश में लिखिए वही लिखते हैं, तो कोई ये नहीं बोलेगा एंटोमोलॉजी इंग्लिश में लिख रहे हैं इसका हिंदी पता है, ओके। एंटोमोलॉजी हिंदी में भी वही लिखना है। तो इसको होता है कीटों का अध्ययन। देखिए उसमें और उसमें अंतर है, उसमें था कि रेशम कीट का अध्ययन था, ओके, रेशम कीट का अध्ययन था, और यहाँ पे था आ, यहाँ पे क्या था, और यहाँ पे है कीटों का अध्ययन, रेशम कीट का अध्ययन, और यहाँ पे है रेशम कीट पालन का अध्ययन था वो, और ये है कीटों का अध्ययन, ओके, ध्यान रखें। एक होता है पीसी कल्चर, पीसी कल्चर जो होता है वो होता है आपका पीसी कल्चर मत्स्य पालन का अध्ययन, मत्स्य, मत्स्य पालन का अध्ययन, तो ये इंपॉर्टेंट था, मैंने आपको बता दिया। एक दो और है, आप कहिए तो मैं आपको उसको भी बता दूं। एक होता है डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी फटाफट लिखिएगा, ज़्यादा समय मत लीजिएगा, जितना जल्दी मैं लिख रहा हूँ उतना ही जल्दी आपको भी लिख लेना है। वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन, वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन, वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन डेंड्रोलॉजी। उसके बाद बात करें अगर आपका जो डेंड्रोलॉजी हो जाएगा, उसके बाद ऑफियोलॉजी होता है एक, ऑफियो, ऑफियोलॉजी, ऑफियोलॉजी होता है, ये होता है सर्पों का अध्ययन। स्नैक जो होता है ना, सांपों का, सर्पों का लिख सकते हैं, सांपों का अध्ययन, ओके, सांपों का अध्ययन ऑफियोलॉजी। उसके बाद होता है एक सौरोलॉजी, क्या होता है? सौरोलॉजी, तो ये किस चीज़ का अध्ययन होता है? तो सौरोलॉजी होता है छिपकलियों का अध्ययन, छिपकलियों का अध्ययन सौरोलॉजी। एक और लास्ट है, आप लिख लीजिए क्योंकि सारा मैंने कंप्लीट कर दिया तो एक क्यों छोड़ लिया जाए। सिल्वी कल्चर होता है, सिल्वी कल्चर, सिल्वी कल्चर आपका काष्ठी जो लिखते हैं, काष्ठी पेड़ों का संवर्धन, काष्ठी पेड़ों का संवर्धन। चलिए ये लास्ट था, मैंने बता दिया आपको, और मेरे ख्याल से आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा, बोर आप फील मत कीजिएगा क्योंकि एग्जाम है इसलिए थोड़ा सा डिटेल में आपको बता रहा हूँ। झुकी हुई मीनार किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है आपको बताना है। ऑप्शन ए में दे रखा है जापान, बी में दे रखा है इटली, सी में दे रखा है चीन और डी में दे रखा है ऑस्ट्रेलिया। चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है एंड, uh, सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, तो चलिए मैं आपको बता दूं, जो झुकी हुई मीनार है किस देश का राष्ट्रीय स्मारक है, वो है आपका इटली का। ओके, इटली का राष्ट्रीय स्मारक क्या है भाई साहब, तो है आपका क्या चीज़ है, वो है आपका झुकी हुई मीनार इटली का राष्ट्रीय का स्मारक है। ओके, और उसके बाद बात कर लें अगर एक बार और इससे रिलेटेड और भी कुछ है, जैसे कि मैं इंपेरियल पैलेस की बात कर लूँ तो इंपेरियल पैलेस किसका है, तो सॉरी इंपेरियल पैलेस किसका है, तो इंपेरियल पैलेस जो है वो आपका जापान का। लिखिए इंपेरियल पैलेस किसका है, तो जापान का। इंपेरियल पैलेस किसका है, जापान का। अगर बात करें ओपेरा हाउस, ओपेरा हाउस तो ये होता है ओपेरा हाउस ऑस्ट्रेलिया, राइट। हाँ, तो नोट कर लीजिए ऑस्ट्रेलिया का opera house, okay, opera house Australia. अगर चीन का कोई है क्या भाई साहब, तो आप चीन का आपको पता होगा great wall, great wall, great wall चीन का। ऑस्ट्रेलिया का मैंने बता ही दिया, ऑस्ट्रेलिया का बताएगा, हाँ ओपेरा हाउस बता दिया। उसके बाद एक आता है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आया है, और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आया है। एक होता है पिरामिड, पिरामिड आपसे पूछ लेता है पिरामिड, तो पिरामिड आपको बताना है मिस्र, मिस्र का, मिस्र का, ओके। राष्ट्रीय स्मारक कहाँ है, मिस्र में, और इसको बोलते हैं एक एफिल टावर होता है, एफिल टावर, ये मेरे ख्याल से आप लोग को पता है कि एग्जाम में आया भी है कई बार। एफिल टावर आपका फ्रांस, पेरिस, नोट कर सकते हैं। उसके बाद बात करें आपका एक होता है पवन चक्की, पवन चक्की, पवन चक्की, पवन चक्की जो होता है वो आपका होता है डेनमार्क, डेनमार्क का है राष्ट्रीय स्मारक, कहाँ का है? तो डेनमार्क का। उसके बाद बात कर ले आपका statue of liberty, statue of liberty कहाँ का है? लिख देते हैं statue of, statue of liberty, तो ये कहाँ का है? तो ये आपका है यूएसए, यूएसए न्यूयॉर्क, आपको नोट कर लेना है। ओके, उसके बाद बात कर ले अगर ताजमहल आपको पता होगा आगरा भारत में है, राष्ट्रीय स्मारक है। उसके बाद अगर बात कर ले एक और बच रहा है, सारा कुछ करा दिया, पार्थनान एक होता है, पार्थनॉन एक होता है पार्थनान, ये कहाँ पे है? एथेंस यूनान, यूनान का ही राष्ट्रीय स्मारक है। उसके बाद एक और चीज़ है लास्ट में बताऊंगा, क्रेमलिन, क्रेमलिन आपको मॉस्को रूस में पड़ता है, रूस। ओके, तो सारा जो भी स्मारक था मैंने क्लियर कर दिया और सेशन आपको ज़रूर अच्छा लग रहा है। चलेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे, एंड क्वेश्चन नंबर थ्री में ईरान की संसद का क्या नाम है? चलिए भाई साहब बता देंगे कि ईरान की संसद का क्या नाम है। ओके, ईरान की संसद ऑप्शन ए में दे रखा है मजलिस, बी नसेट, सी कोर्टेस और डी राष्ट्रीय पंचायत। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर आखिर देता कौन है कि जो आपका है जो ईरान की संसद का नाम क्या है, मजलिस, नेसेट, कॉर्टेक्स या फिर राष्ट्रीय पंचायत। तो ईरान की जो संसद का नाम है वो है भाई साहब आपको बताते हैं मजलिस है, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इससे रिलेटेड मैं कुछ क्वेश्चन बता दूं, बोर मत फील कीजिएगा। ओके, बोर फील नहीं करना है। नेसेट कहाँ का है? चलिए नेसेट से स्टार्ट करते हैं। तो नेसेट आपका कहाँ पे है? तो ये है आपका इजराइल, इस इजराइल का है। कॉर्टेक्स की बात कर ले, कॉर्टेक्स कहाँ का है आपका? तो ये है स्पेन का। राष्ट्रीय पंचायत की बात कर ले तो राष्ट्रीय पंचायत है आपका नेपाल का। चलिए चारों हो गया। अब मैं कुछ और भी आपको लिखवा देता हूँ, थोड़ा सा फटाफट नोट कीजिएगा। अगर रूस की बात कर ले, रूस का संसद का क्या नाम है? तो है ड्यूमा, नोट करिए। आपका स्पेन बता दिया। ब्रिटेन को क्या कहते हैं? ब्रिटेन का वही बोलते हैं भाई साहब, ब्रिटेन का, ब्रिटेन को पार्लियामेंट ही बोलते हैं। ब्रिटेन का जो सांसद होता है उसे पार्लियामेंट ही बोला जाता है। तो ये आपको इसी तरह से याद रहना चाहिए। उसके बाद अगर बात कर ले जर्मनी की, अगर जर्मनी की बात करें तो जर्मनी का आपका जो होता है बुंड स्टेग, बुंड स्टेग होता है, तो ये आपको नोट कर लेना। अगर बात कर ले मंगोलिया का, तो मंगोलिया का होता है खुरल, मंगोलिया का क्या होता है? खुरल होता है, मंगोलिया का खुरल होता है। अगर बात कर ले, और जो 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 लोग इसको याद करके रखे हैं उनका रिवाइज भी हो जाएगा मेरे ख्याल से। ताइवान का क्या होता है? तो ताइवान का होता है युआन, युआन, ताइवान का युआन होता है। जापान का क्या होगा? तो जापान का आप लिख लीजिए, जापान का आपका क्या होता है? जापान की संसद का नाम है डायट, क्या नाम है? डायट नाम है। मालदीव का, अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि आप ईरान का मजलिस बताए हैं, तो ईरान का भी मजलिस होता है और एक होता है और ईरान का मजलिस और एक होता है मालदीव।
मालदीव। तो दो याद रखना है, एक ईरान का मजलिस और एक मालदीव का मजलिस, दो चीज़ का एक ही है संसद का नाम। ओके, एक चलिए नोट कर लीजिए फटाफट। आ, पाकिस्तान में क्या बोलते हैं? पाकिस्तान में, पाकिस्तान से मैच खेलना है ना फाइनल, पाकिस्तान नेशनल असेंबली खेलना है कि नहीं खेलना है? मुश्किल है। पाकिस्तान से क्या होगा सर ये बताइए, पाकिस्तान का नेशनल असेंबली हो जाएगा। बता दूं आपको, पाकिस्तान एक है, पाकिस्तान का आपको क्या हो जाएगा, पाकिस्तान का आपका हो जाएगा national assembly, right, national assembly, note कर लीजिए नेशनल असेंबली। ओके, अगर बात कर ले फटाफट डिस्कस करेंगे, नेपाल बता दें, मिस्र की बात कर ले तो पीपुल्स असेंबली, मिस्र की बात करें, मिस्र की तो पीपुल्स असेंबली, पीपुल्स असेंबली। उसके बाद अगर बात कर ले और भी, जैसे फ्रांस का है, फ्रांस का भी नेशनल असेंबली होता है, फ्रांस का भी नेशनल असेंबली होता है, असेंबली नोट करिए फटाफट। बांग्लादेश का जातीय संसद होता है, एक होता है बांग्लादेश, बांग्लादेश का जातीय संसद, जातीय संसद होता है। ओके, एक होता है आपका अफगानिस्तान, अफगानिस्तान का क्या होता है भाई साहब, चलिए फटाफट देखिए अफगानिस्तान का, तो अफगानिस्तान का, अफगानिस्तान का होता है आपका शोरा, अफगानिस्तान का शोरा। यूएसए का क्या होता है, यूएसए का इसको बोलते हैं कांग्रेस, यूएसए का कांग्रेस होता है। कनाडा का जो क्या बोलते हैं, कनाडा का आपका होता है, जैसे कि आपका ब्रिटेन और कनाडा, ब्रिटेन और कनाडा का सेम है, ब्रिटेन और कनाडा के क्या बोलते हैं, इसका बोलते हैं पार्लियामेंट ही। ओके, पार्लियामेंट ही बोलते हैं ब्रिटेन और कनाडा का। तो ओके, ये आपको ये रिमेंबर करके रखना है। एक होता है डेनमार्क, हाँ डेनमार्क, डेनमार्क बोलेंगे तो फॉलकेटिंग। चलिए इतना ही रहने देते हैं, जो जो इंपॉर्टेंट था मैंने बता दिया, और भी है बट जो जो इंपॉर्टेंट था वो डिस्कस कर लिया। चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर पे, एंड क्वेश्चन नंबर फोर में दे रखा है सूरत की संधि किस वर्ष हुई थी वो आपको बताना है। ऑप्शन ए में दे रखा है सेवनटीन सेवेंटी फाइव, बी में दे रखा है सेवनटीन सेवेंटी सिक्स, सी में दे रखा है सेवनटीन सेवेंटी नाइन, डी में दे रखा है सेवनटीन एटी टू। तो चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है कि सूरत की संधि किस वर्ष हुई थी। चलिए इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सूरत की संधि हुई थी सेवनटीन सेवेंटी फाइव, सत्रह सौ पचहत्तर में। अगर बात कर ले और भी संधि है जैसे जैसे हुई है वो मैं आपको बता दूं, ये सूरत की संधि सत्रह सौ पचहत्तर में हुई। उसके बाद सत्रह सौ छिहत्तर में हुई किस चीज़ की, तो एक होता है, एक है पुरंदर, पुरंदर की संधि। चलिए जितने भी संधि हुई है वो मैं बता दूं। सत्रह सौ नवासी, नवासी की बात कर लें, नवासी है ना, उनासी है कि नवासी है, <laughs> उनासी है, ओके हाँ तो उनासी है ये भाई साहब। तो ये हो जाएगा बरगांव की संधि, बरगांव की संधि। अगर सत्रह सौ बयासी में बात करें तो सालाबाई की संधि, सालाबाई की संधि। नोट करिए, और भी इम्पोर्टेंट है जो मैं आपको लिखवा देता हूँ जितने भी संधि है। अगर बात कर ले बसीन की संधि, अब बहुत अजीब अजीब आपको नाम मिल रहा होगा, सोचेंगे क्या क्या लिखवा देता। 1802 में बसीन की संधि। उसके बाद है आपका एक देवगांव की संधि, देवगांव की संधि 1803 में। उसके बाद है सूरजी अर्जुन गांव की संधि, सूरजी अर्जुन गांव की संधि, ये भी 1803 में ही हुई। 1803 में दो संधि हुई, एक देवगांव की, एक सूरजी अर्जुन गांव की संधि। हाँ, तो एक है राजापुर घाट की संधि, राजापुर घाट की संधि 1804 में। उसके बाद नागपुर की संधि इंपॉर्टेंट है, लिखिएगा। अब जो मैं बता रहा हूँ वो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से जाने के चांसेस है। नागपुर की संधि की बात करें तो 1816 में नागपुर की संधि। उसके बाद बात कर ले ग्वालियर की संधि, ये सारे क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में। नागपुर की, ग्वालियर की, पूना संधि, सूरत संधि, पोरबंदर संधि, बरगांव संधि, देवगांव संधि, ओके, नागपुर की संधि हो गया 1816। अगर ग्वालियर की संधि की बात करें 1817 में एक और संधि हुई। 1817 में एक होता है पूना की संधि, पूना की संधि और आपका ग्वालियर की संधि, ये दोनों ही 1817 में ही हुई। एक होता है, एक लास्ट है आपका संधि जो मैं आपको लिखवा दूं, मंदसौर, मंदसौर की संधि, तो ये आपकी हुई 1818 में। चलिए जितने भी संधियाँ थे वो मैं मैंने क्लियर कर दिया एंड वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर लास्ट हमारा जो 5 नंबर क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग लेता है वो आपको बताना है। एंड देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर देता कौन है। ऑप्शन आपको दे रखा है केवल राज्यसभा के सदस्य जो होते हैं वही भाग लेते हैं, बी में दे रखा है केवल लोकसभा तक के जो सदस्य होते हैं वही भाग लेते हैं, सी में दे रखा है लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सभी सदस्य, और डी में दे रखा है लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। ओके, तो चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग लेता है, तो चलिए मैं आपको बता दूं, ऑप्शन ए होगा कि बी होगा कि सी होगा कि डी होगा। तो मैं आपको राइट आंसर देता हूं, जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन लोकसभा और राज्यसभा के दोनों सभी के सदस्य जो होते हैं वो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं। चलेंगे और आपको बता देना है कि हमारा जो जीके का 5 क्वेश्चन डिस्कस किया हमने, उसमें से हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए। 5 में से कितने सही हुए, 4 सही हुए तो ठीक ठाक है, 5 सही हो रहे हैं ना भाई साहब, जिसके अभी टॉप क्लास की तैयारी चल रही है, जो एक्स्ट्रा बता रहा हूँ वो नोट करते चलिएगा, एक भी क्वेश्चन आपका मिस नहीं होने वाला है जीके का, बता देते हैं। चलिए, और पूरा जितना भी क्लास कराए वो जरूर कर लीजिएगा, एक नहीं कि एक ही क्लास से आपको पांचों क्वेश्चन टच कर जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जो बोलेगा ऐसा बहुत पिटाई खाएगा। ओके, और हम बात करने वाले हैं डीबीजीडी यांत्रिक, नाविक डीबीजीडी यांत्रिक के लिए रोज तांडव का मतलब साइंस का क्लास, और इकतीसवां क्लास होने वाला है, मतलब कि आज होगा जाएगा लगभग तीन सौ दसवां, ये इकतीसवां क्लास इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी मैंने सोलह मॉक टेस्ट एक अलग प्रैक्टिस सेट जिसका साइंस का नाम से करा रखा है और एक साइंस प्लस जीके के नाम से ये चल रहा है, तो ये आपका वहाँ पे होने वाला है। इससे बाहर कुछ भी नहीं, मतलब कुछ भी नहीं, तांडव तांडव चल रहा है। और क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करेंगे, तो उससे पहले एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिसने भी शेयर नहीं किया है ना भाई साहब, शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि अब एग्ज़ाम डेट भी आउट कर दिया है हमारे तरफ से मैंने। चलिए क्वेश्चन नंबर वन से चलेंगे। और क्वेश्चन नंबर वन में दे रहा है समुद्र की सतह पर वायुमंडलीय दाब सर्वाधिक होता है। जो समुद्र का सतह होता है उसमें वायुमंडलीय दाब जो होता है वो सर्वाधिक होता है। तो समुद्र सतह से ऊपर उठने पर वायुमंडलीय दाब, तो समुद्र की सतह जो होगी उसके उससे ऊपर उठते उठते मतलब कि थोड़ा थोड़ा ऊपर बढ़ने से जो वायुमंडलीय दाब होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए होगा कम हो जाएगा, बी हो अधिक होता जाता है, सी में अपरिवर्तित रहता है एंड डी में इनमें से कोई नहीं। तो देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है कि समुद्र की जो सतह होती है सतह पर वायुमंडलीय दाब सर्वाधिक होता है, ये फिक्स है। उससे ऊपर ऊपर जब बढ़ते जाएंगे तो क्या होगा, समुद्र की सतह से जब भी हम ऊपर ऊपर बढ़ते जाएंगे थोड़ा थोड़ा तो वायुमंडलीय दाब क्या होगा। ओके, तो चलिए राइट आंसर दे देते हैं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका वायुमंडलीय दाब जैसे जैसे ऊपर उठेंगे वैसे वैसे कम होता जाता है, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर टू पे, और हमारा क्वेश्चन नंबर टू में दे रखा है कि टाइफाइड, टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है वो आपको बताना है। टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? ऑप्शन ए में दे रखा है यकृत, बी में फेफड़ा, सी में आंत और डी में इनमें से कोई नहीं। तो टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है भाई साहब? तो टाइफाइड आपका किस हिस्से को प्रभावित करता है? यकृत, फेफड़ा, आंत, इनमें से कोई नहीं। तो चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? तो मैं आपको बता दूं टाइफाइड जो प्रभावित करता है किस हिस्से को करता है। चलिए सबसे पहले देखते हैं कौन राइट आंसर देता है, टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है। तो मैं आपको बता दूं टाइफाइड जो होता है वो आंत को प्रभावित करता है, क्योंकि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे, जो कि one forty three, one forty three number question होने वाला है। यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं सोडियम कार्बोनेट जो होता है आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है। सोडियम कार्बोनेट जो होता है आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है वो आपको बताना है। एंड ऑप्शन ए में दे रखा है खाने का सोडा के नाम से, बी में दे रखा है धोने का सोडा, सी में दाहक सोडा और डी में दे रखा है दाहक पोटास। चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है कि जो सोडियम कार्बोनेट होता है आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है। तो सोडियम कार्बोनेट किस नाम से जाना जाता है आमतौर पर? तो चलिए राइट आंसर दे देते हैं। आमतौर पर जाना जाता है सोडियम कार्बोनेट किससे किससे किससे, मैं ही बता दूं क्या। चलिए धोने का सोडा जो होता है वही आपका जाना जाता है किस नाम से, सोडियम कार्बोनेट के नाम से। ओके, एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दे रखा है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में दे रखा है, चलिए हाँ, बिजली गिरते समय जो आप बोलते हैं ना गांव वगैरह में, जैसे हम लोग यहाँ बोलते हैं लौका गिर जाना, करंट का झटका झटका नहीं, मतलब कि करंट नहीं लगता है कि बिजली गिर गया बोलते हैं, किसी के छत पे गिर जाता है, कहीं भी गिर जाता है, गाय वगैरह पे, तरकुल वगैरह पे ज़्यादा गिरता है, तार के पेड़ पे। तो बिजली गिरते समय कौन सी गैस पैदा होती है वो आपको बताना है। एंड ऑप्शन ए में दे रखा है नाइट्रिक ऑक्साइड, बी में ऑक्सीजन, सी में कार्बन डाइऑक्साइड और डी में क्लोरीन। तो बिजली गिरते समय कौन सी गैस पैदा होती है आपको बताना है। बिजली गिरते समय कौन सी गैस पैदा होती है? Which option is correct, A B C and D. बिजली गिरते समय कौन सी गैस पैदा होती है? A B C and D. तो चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है, तो मैं आपको बता दूं बिजली गिरते समय जो पैदा होती है वो कौन सी गैस होती है, तो वो होती है आपकी नाइट्रिक एसिड, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर हमारे फाइव पे, और क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर फाइव में दे रखा है आपका कि कंकाल की आयु का पता किस विधि से लगाया जाता है वो आपको बताना है। कंकाल जो होता है उसकी आयु का पता हम लोग किस विधि से लगाते हैं वो आपको बताना है। ऑप्शन ए में दे रखा है आयरन डेटिंग से क्या आयु की पता लगा सकते हैं, कार्बन डेटिंग से आयु की पता लगती है, कॉपर डेटिंग से आयु की पता लगती है, या फिर इनमें से कोई नहीं है जो इस कंकाल की आयु का पता लगा सके। चलिए ऑप्शन कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, iron dating, carbon dating method, copper dating, इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले देखते हैं राइट आंसर कौन देता है कि कंकाल की आयु का पता किस विधि से लगाया जाता है। और तो मैं आपको बता दूं कंकाल की जो आयु का पता लगाया जाता है वो किस विधि से, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका कार्बन डेटिंग मेथड, जो कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा, तो आपका बी वाला करेक्ट आंसर एकदम परफेक्ट है। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, और क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स में दे रखा है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में दे रखा है, देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा दे रखा है कि एक तार में एक समान विद्युत और रही है, और रही है नहीं भाई साहब, यहाँ पे दौड़ रही है, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है यहाँ पे, आप नोट कीजिए यहाँ पे कि विद्युत दौड़ रही है। चलिए स्क्रीनशॉट एक ले लीजिए एक बार इस क्वेश्चन का। एक तार में एक समान विद्युत, एक समान विद्युत धारा दौड़ रही है, विद्युत दौड़ रही है, चलिए विद्युत दौड़ रही है तो उस स्तर पर होगा, उस पर क्या होगा, उस स्तर पर होगा तो उस पर मतलब क्या होगा, मतलब कि केवल चुंबकीय क्षेत्र होगा, या फिर आपका विद्युतीय क्षेत्र होगा केवल, या फिर आपका विद्युत और क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों होगा, और डी होगा इनमें से कोई नहीं। तो देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर आखिर देता कौन है कि जो कि एक तार होता है, एक तार में एक समान विद्युत धारा दौड़ रही है तो उस स्तर पर क्या होगा, उसमें मतलब कि क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र होगा केवल, केवल विद्युत क्षेत्र होगा, विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों होगा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन दे देता है इसका क्वेश्चन का राइट आंसर, और ये एग्जाम के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लगा लीजिएगा। सेक्शन टू वाले भी बच्चे ध्यान देंगे जो जीडी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है ये आपके सेक्शन टू में मिल जाए। ओके, और ये सेक्शन टू में आपके आया भी है, पिछली बार वाले एग्जाम में आपको बता दूं, जिस सेक्शन टू में आया था पिछली बार और उसके पहले वाला जो एग्जाम में भी आया है, दो बार लगातार ये क्वेश्चन आ चुका है। ओके, तो चलिए इसका राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है, तो ये हो जाएगा केवल चुंबकीय क्षेत्र, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पे। एंड क्वेश्चन नंबर सेवन में हमारा क्या दे रखा है वो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में दे रखा है यदि यूरेनियम निर्वात निर्यात में निर्वात होगा कि निर्यात होगा, निर्वात होगा, यहाँ पे आज क्वेश्चन मिस्टेक हो गया है भाई साहब, इसको निर्वात कर लीजिए। निर्वात में क्या होगा, निर्वात में रख दे तो निर्वात में रख दे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो आपको बताना है। ओके, यदि यूरेनियम निर्वात में रख दे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ऑप्शन ए में दे रखा है तापमान में वृद्धि होगा, बी में दे रखा है तापमान में कमी होगा, सी में दे रखा है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, एंड डी में दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो यदि यूरेनियम निर्वात में रख दिया जाता है तो उसमें क्या प्रभाव पड़ता है, क्या आपको अंतर आएगा वो देखना है। एंड सबसे पहले राइट आंसर देखते हैं कौन देता है। यदि यूरेनियम को निर्वात में रख दिया जाता है तो क्या प्रभाव पड़ता है। ओके, तो सबसे पहले कौन आंसर देता है देखते हैं। यूरेनियम को निर्वात में रखा जाए तो चलिए मैं राइट आंसर दे देता हूँ। यूरेनियम को अगर निर्वात में रख दिया जाए तो उसमें अंतर जाएगा कोई नहीं, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा भाई साहब, कोई अंतर नहीं आएगा यूरेनियम को निर्वात में रख देने से। ओके, एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर एट पे। और क्वेश्चन नंबर एट में हमारा दे रखा है कि फलों का खट्टा होना किसके कारण होता है। जो फल वगैरह देखते हैं, कोई कोई फल आपको खट्टा मिलता है, देखते हैं, देखने में पका लगता है, जब खाते हैं तो खट्टा लगता है, तो किसके कारण हो जाता है वो आपको बताना है। क्यूनन विधि, खट्टा होना किसके कारण, क्यूनन विधि, वाष्पीकरण विधि, तुष्टिकरण विधि या फिर इनमें से कोई नहीं। एंड सबसे पहले देखते हैं कौन राइट आंसर देता है कि फलों का खट्टा होना किसके कारण होता है। Which option is correct, A B C and D, किण्वन विधि, वाष्पीकरण विधि, तुष्टिकरण विधि एंड इनमें से कोई नहीं। तो चलिए राइट आंसर देखते हैं। सबसे पहले कौन देता है क्यून फलों का खट्टा होना किसके कारण होता है। तो मैं आपको बता दूं जो फलों का खट्टा होना होता है वो आपका होता है क्यूनन विधि के कारण, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस विधि के कारण, तो क्यूनन विधि के कारण आपका खट्टा होता है, जो कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड चलेंगे क्वेश्चन नंबर 149, मतलब कि नौ नंबर अपने क्वेश्चन पे चलेंगे। और नौ नंबर हमारा क्वेश्चन दे रखा है कि हाइड्रोजन ट्रिटियम किस रेडियो एक्टिव को रेडी रेडियो एक्टिव कौन को उत्सर्जित करता है। कौन हो गया है यहाँ पे, कौन होगा भाई साहब क्वेश्चन में इस क्या करें भाई साहब, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, लेकिन ये क्वेश्चन सही है। आ, क्या हो पता क्या होता है, क्योंकि मैं जो भी टाइप वगैरह करता हूँ ना, सारा कुछ अपना मोबाइल से ही ये काम काम किया जाता है, मोबाइल से ही हाथ से ही टाइपिंग वगैरह किया जाता है। ये नहीं कि मतलब हाथ से टाइपिंग का मतलब मोबाइल से ही आप समझ सकते हैं कि कीवर्ड कितना इतना आता है।
स्क्रीन टच मोबाइल है, इसी से काम किया जाता है, रेडमी का मोबाइल है, इसी से काम चलता है। बाकी आप लोग का सपोर्ट होगा तो जल्दी लैपटॉप वगैरह हो जाएगा तो फिर, लेकिन सपोर्ट हो तब ना, सिर्फ एक हाथ से ताली थोड़ी बजती है। तो बहुत कुछ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने लगेगा, इसीलिए पीडीएफ वगैरह मैं ज़्यादा आपको लोग को प्रोवाइड नहीं करा पाता हूँ, नहीं तो सारे स्टडी मटेरियल जितना है मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड ही करा देता। हाइड्रोजन ट्रिटियम किस रेडियो एक्टिव कण को उत्सर्जित करता है? किसके रेडियो एक्टिव कण को उत्सर्जित करता है? ऑप्शन ए है अल्फा कण, बी है बीटा कण, सी है गामा कण और डी है इनमें से कोई नहीं। तो हाइड्रोजन ट्रिटियम किस रेडियो एक्टिव कण को उत्सर्जित करता है? अल्फा कण, बीटा कण, गामा कण, इनमें से कोई नहीं। एंड सबसे पहले देखते हैं कौन राइट आंसर देता है 149 का। और सबसे पहले कौन देता है क्वेश्चन का आंसर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो हाइड्रोजन ट्रिटियम किस रेडियो एक्टिव कण को उत्सर्जित करता है भाई साहब? तो होता है आपका कौन सा होता है? बीटा कण, जो कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Okay, B option correct answer हो जाएगा। हाँ, चलेंगे क्वेश्चन नंबर 150। क्वेश्चन नंबर है हमारा 150। 150 का मतलब आपका 10वां नंबर, ये लास्ट हमारा क्वेश्चन है और इसका देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन देगा। यदि जलाशय में पानी जमता है तो पानी के तल का तापमान सतह की अपेक्षा होता है, वो आपको बताना है। मतलब जलाशय मान लीजिए ये जलाशय है, तालाब है मान लीजिए, ओके, ये आपका तालाब है और इसका जो जलाशय में पानी जमता है, पानी मान लीजिए जमता है तो पानी के तल का जो तापमान रहता है ना, ये यहाँ के तापमान जो तल का तापमान होता है वो सतह के अपेक्षा क्या होता है, सतह के अपेक्षा आपका क्या होगा वो आपको बताना है। ओके, ऑप्शन ए होगा कम रहता है, ऑप्शन बी रहता है स्थिर होगा, ऑप्शन सी होगा आपका अधिक होगा और डी होगा इनमें से कोई नहीं। तो यदि जलाशय में पानी जमता है तो पानी के तल का तापमान सतह की अपेक्षा कम रहेगा, स्थिर रहेगा या फिर अधिक होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले राइट आंसर देखते हैं कौन देता है कि यदि जलाशय में पानी जमता है तो पानी के तल का तापमान सतह की अपेक्षा कम होगा, स्थिर होगा, अधिक होगा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चलिए सबसे पहले राइट आंसर देखता है कौन देता है। तो मैं आपको बता दूं जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अधिक होगा। क्या हो जाएगा? पानी की तल का तो जब तापमान रहेगा सतह की अपेक्षा अधिक होगा, कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन थे वो मैंने करा दिए, तो अब वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सपना है coast Guard में ही जाना है और तो फटाफट लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए एंड इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा तो वहाँ पे ऐड हो जाइए, क्योंकि रोज़ दो प्रैक्टिस सेट मैं आपको सेक्शन 2 वाला फिजिक्स मैथ का प्रोवाइड करा रहा हूँ जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है, कोई चार्ज नहीं देना है, कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, तो वहाँ पे ज़रूर ऐड हो जाइएगा। एंड जो भी आपको डाउट हो, क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन में आस्क कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर भी दे रखा है आपके लिए, तो वहाँ पे ज़रूर मैसेज कीजिएगा। थोड़ा सा लेट रिप्लाई होगा लेकिन रिप्लाई ज़रूर मिलेगा और 100% आपका डाउट क्लियर किया जाएगा। और जो इसके पहले वाला क्लास वो आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखिए, बहुत ज़्यादा जो भी बच्चे पूरा क्लास देख रहे हैं ना शुरू से लेके आज अभी तक और एग्जाम तक देखते रहेंगे, 100% सिलेक्शन लेना ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।